हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करने वाले हैं ऐसी दो सैटेलाइट के बारे में जो कि इंडिया ने ही बनाई है, इसरो में बनी है ये सैटेलाइट्स, और ये दोनों ही क्या करने वाली है, हमें एटमॉस्फेयर के बारे में इंफॉर्मेशन देने वाली है। तो हम बात करने वाले हैं सबसे पहली सैटेलाइट जो उसका नाम है SARAL और दूसरे का नाम है KALPANA one सैटेलाइट। तो चलिए एक एक करके हम देखते हैं कि SARAL वन क्या है और KALPANA one सैटेलाइट क्या है। तो SARAL सैटेलाइट जो है वो कि आ, मतलब एक जॉइंट सैटेलाइट है जो कि इंडो फ्रेंच ने मिलके बनाई है, और इसका जो मेन मिशन है वो मिशन है ओशियंस की स्टडी करना, ओशन के बारे में और अच्छे से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना कि जो ओशन है उसका सर्कुलेशन किस तरीके से है, जो सीज हैं उनका सरफेस एलिवेशन कैसा है वहाँ पे, और हम क्या क्या चीज़ों को और मेजर कैसे कर सकते हैं, मतलब ओशन की प्रोफाइल को चेक करना, ऐसे बहुत सारे ओशन से रिलेटेड चीज़ें हमको इस सैटेलाइट के हेल्प से मिलेंगी। अब ये सैटेलाइट जो है वो लॉन्च कब हुई थी, तो ये सैटेलाइट लॉन्च हुई थी fifteenth of February two thousand three. ये कहाँ से लॉन्च हुई थी, तो ये इंडिया से ही लॉन्च हुई थी, सतीश धवन स्पेस सेंटर से, जो कि कहाँ है, श्रीहरिकोटा में है। इस सैटेलाइट का जो वेट था ये बहुत लाइट वेट थी, इसका वेट था four hundred and seven K G. इसके अलावा इसका जो ऑर्बिट था तो ये पोलर सन सिंक्रोनस ऑर्बिट इसका था, मतलब ये पोलर सैटेलाइट थी, मतलब पोल्स पे घूमती थी। मतलब एक अर्थ अगर आप देखेंगे ऐसे अर्थ है तो अर्थ के ऊपर ये इस तरीके से घूमेगी, पोल्स के अराउंड घूमेगी। और जो हमारा अर्थ घूम रहा है वो कैसे घूम रहेगा, हमारा अर्थ कुछ इस तरीके से घूमेगा और जो सैटेलाइट घूमेगी वो इस तरीके से। तो जैसे जैसे हमारी अर्थ घूमेगी और सैटेलाइट घूमेगी, हमको क्या देखने को मिलेगा कि जैसे जैसे अर्थ घूम रही है वो क्या करेगा, जो आपके सैटेलाइट है वो कंटिन्यूअसली पूरे एरिया को कैप्चर कर लेगी। और सिंस हमारी जो अर्थ है वो सेवेंटी परसेंट किससे घिरी हुई है, वाटर से घिरी हुई है, तो हमें उस वाटर की, ओशन की स्टडी करना जरूरी है, क्योंकि उस ओशन की स्टडी से हम फर्दर बहुत सारी डिटेलिंग और पता कर सकते हैं। और इसके अलावा हम बहुत सारी चीज़ों की मॉनिटरिंग भी कर सकते हैं, जैसे कि क्लाइमेट चेंज के बारे में, या फिर हम पता लगा सकते हैं कि कहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा है, कहाँ पे टेम्परेचर कम है, कहाँ पे क्रिएचर ज़्यादा हैं आपके वाटर क्रिएचर्स, कहाँ पे कम है, या फिर आपके जो सी है उसकी हेल्थ कैसी है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्लैंकटॉन्स तो नहीं है। ये सारी छोटी छोटी चीज़ें हम पता लगाते हैं with the help of satellites. तो अगर इस सैटेलाइट की बात करें तो ये सैटेलाइट जो है इसका डायमेंशन कितना था, तो इसका डायमेंशन था one metre into one metre into point six metres. और इसके पावर की बात करें तो एट फिफ्टी वॉट्स इसका पावर है। इसका जो ऑपरेशनल टाइम अज्यूम किया गया था, प्लान किया गया था, वो था फाइव ईयर्स, बट इसको टेन ईयर्स हो गए और ये स्टिल सर्विस में है। तो एक एक्सपेक्टेड टाइम होता है जिसके लिए एक्सपेक्ट किया जाता है कि इतने सालों तक हमको एग्जैक्ट डेटा देगी, बट कुछ कुछ सैटेलाइट्स होती हैं जो कि अपने जो सर्विस पीरियड है उसके बाद भी क्या करती है, कंटिन्यूअसली हमको डेटा देती जाती हैं। तो ये अभी भी सर्विस में है, टू थाउजेंड थ्री में ये अब इसकी जब लॉन्च डेट की बात करें हम, तो लॉन्च डेट कब हुई थी इसकी? इसकी लॉन्च डेट हुई थी टू थाउजेंड थर्टीन में, ठीक है, टू थाउजेंड थर्टीन में ट्वेंटी फाइव फरवरी को। और इसमें जो रॉकेट यूज किया गया था वो कौन सा रॉकेट था? पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ठीक है। तो ये two thousand thirteen twenty fifth February two thousand thirteen में लॉन्च हुई थी। ये स्टिल अभी भी सर्विस में है। इसके अलावा इसका जो रॉकेट था वो कौन सा रॉकेट था? P S L V C twenty rocket से इसको लॉन्च किया गया था। और इसका जो कॉन्ट्रैक्टर है जिस जिसने इसको बनाया है वो कौन है? इसरो है, मतलब इसरो ने इसको बनाया था। और इसका सर्विस एंड कब होगा? इसका सर्विस अभी भी चल रहा है और अब ये कभी भी हो सकता है कि अभी कभी भी अपने पाथ से डेविएट हो जाए, बट स्टिल इसका जो एक्सपेक्टेड पीरियड था ये उसको ऑलरेडी एक्सीड कर चुकी है। तो ये बात की हमने SARAL की, जो कि हमको ओशन का डेटा देगी। अब नेक्स्ट जो हमारी सैटेलाइट है उसका नाम है KALPANA one सैटेलाइट। देखिए KALPANA one सैटेलाइट जो एक्चुअल में जो सैटेलाइट थी इसका नाम था मेटसेट सैटेलाइट, जो कि हमको क्या देने वाली थी, हमको ये देने वाली थी अर्थ के बारे में, अर्थ और एटमॉस्फेयर के बारे में हमको इन्फॉर्मेशन देने वाली थी। तो पहले इसका नाम मेटसेट था, लेकिन फिफ्थ फरवरी टू थाउजेंड थ्री में, ठीक है, जब जो अपनी इंडियन बॉर्न अमेरिकन एस्ट्रोनॉट है डॉक्टर कल्पना चावला, उनकी जब डेथ हुई two thousand three first February को, तो उसके बाद उसके बाद जो है इसका नाम क्या रख दिया, इसका नाम KALPANA one रख दिया। और ये क्या थी, ये मेटियोरोलॉजिकल सैटेलाइट की पहली सीरीज थी, मतलब पहली सैटेलाइट थी जो सीरीज बनने वाली थी मेटियोरोलॉजिकल Satellites की, उस सीरीज का ये फर्स्ट पार्ट था KALPANA one, जो कि किसने बनाई थी, इसरो ने बनाई थी। और इसका जो मेन मिशन था इस सैटेलाइट का, वो मिशन था कि कितने अच्छे से हम क्लाउड्स के डेटा को कवर करें, वाटर वेपर्स को कवर करें और टेम्परेचर, जो एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर है उसके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करें। इसकी जो लॉन्च डेट है वो लॉन्च डेट है twelfth of September two thousand two. इसका जो लॉन्च साइट है अगेन वो कौन सा है, सतीश धवन स्पेस सेंटर है, जो कि श्रीहरिकोटा में है। इसका वेट थोड़ा सा सरल, सरल से ज्यादा है, इसका वेट है one thousand and sixty K G. और इसका जो ऑर्बिट है अगेन हम एटमॉस्फेयर की स्टडी करने वाले हैं, तो इसका ऑर्बिट है पोलर सन सिंक्रोनस ऑर्बिट। और इसका मिशन जो है ये अभी भी क्या है, इन सर्विस है, मतलब ये अभी भी क्या कर रही है, काम कर रही है। अब चलिए हम फटाफट देख लेते हैं सेंसर्स की कल्पना में कौन कौन से सेंसर्स यूज हुए हैं। तो KALPANA one में हमने जो मेन दो सेंसर्स का यूज किया है, फर्स्ट सेंसर है कौन सा, V H R R. V H R R का फुल फॉर्म क्या है, वेरी हाई रिजोल्यूशन रेडियोमीटर, ठीक है। अब हम रेडियोमीटर की और वेरी हाई रिजोल्यूशन, हम रेडियोमीटर की ऑलरेडी बात कर चुके हैं कि रेडियोमीटर क्या होता है और किस तरीके से काम करता है। तो वेरी हाई रिजोल्यूशन रेडियोमीटर जो है वो किस में काम करता है, वो तीन बैंड्स में काम करता है, ठीक है। तो कौन कौन से तीन बैंड्स होंगे, एक होगा हमारा विजिबल बैंड, एक होगा हमारा थर्मल इंफ्रारेड वेव और एक होगा हमारा माइक्रोवेव इंफ्रारेड रीजन। तो इसमें क्या करने वाली है, ये काम करने वाली है। इसके अलावा इसका स्पेशल रिजोल्यूशन कितना होगा इस वी एच आर आर का, तो इसका स्पेशल रिजोल्यूशन है टू किलोमीटर। मतलब इसमें हमें जो हमने पहले की सैटेलाइट्स देखी है उसके मुकाबले क्या होगा, इसमें हमको और अच्छी इमेजेस मिलेगी। इसका स्पेशल रिजोल्यूशन कम है उनसे, इसका मतलब हमको इमेजेस और अच्छी मिलेगी।
ठीक है, तो ये जो टू किलोमीटर है ये इसका विजिबल पोर्शन का विजिबल पोर्शन का स्पेशल रेजोल्यूशन है, मतलब विजिबल बैंड का। इसके अलावा अगर थर्मल इंफ्रारेड बैंड की बात करें तो वो कितना है इसका, एट किलोमीटर स्पेशल रेजोल्यूशन है। इसके अलावा इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, तो जो हमारी कल्पना सैटेलाइट है उसका ऑब्जेक्टिव है कि जितने भी जो मेटेरोलॉजिकल डेटा है उसके बारे में और अच्छे से स्टडी करना, उसके डेटा को और अच्छे से कलेक्ट करना। तो इसकी हेल्प से हमें क्या मिलेगी, जो डेटा मिलेगा वो और अच्छी क्वालिटी में मिलेगा। जो सेकंड सेंसर है उसका नाम है D R T. D R T sensor जो है वो क्या करेगा, वो जो वेदर है वो क्या करेगा, उन वेदर्स के क्या करेगा, सिग्नल्स को कलेक्ट करेगा और इन सिग्नल्स को क्या करेगा वो आगे की स्टडी के लिए जो वेदर है उसके बारे में, वेदर फोरकास्टिंग है उसके बारे में क्या करेगा, हमको और अच्छे से इंफॉर्मेशन देगा। तो ये दो मेन सेंसर थे जो कि कल्पना वन में यूज हुए हैं। अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे एक और मेटेरोलॉजिकल सैटेलाइट का डेटा। Thank you.